बिहार के सबसे बड़े घोटाले में से एक सिर्जन घोटाले को लेकर एक बार फिर CBI सक्रिय हुई है भागलपूर के बहुचर्चित सिर्जन घोटाले के आरोपी दमपत्ती अमित वब पिरिया के फ्रार होने के बाद अब उनके फ्लैट वब अन जगह पर CBI के दोड़ा इस्तिहार चिपकाया गया है बताते चले कि प्रवर्त तरंदिसक संतोषकुमार मंडल के नेत्रित में सिर्जन घोटाले के आरोपी दमपत्ती अमित वब पिरिया के अर्मों की संपत्ती पर फिर से सक्रिया होते हुए उनके दस जगहों पर अधिगरन कर कारवाई करते हुए सबोर अंतरगत रजंदिपूर अंग बिहार अपार्टमेंट कई फ्लैट इंजिनिंग कॉलेज भागलपूर के पास के भवन कई खाले जगहों पर प्लोट आधि को सील किया गया यों कई जगहों पर इस्तेहा चिपकाया गया बताते चले कि सिर्जन घोटाले में इससे पहले भी अंग अपार्टमेंट के कई कमलों को सील किया गया था इस घोटाले में अमीत इवं प्रिया की सनलिपता को देखते हुई CBI ने चार्ज सीट भी दाखिल किया था जिसके बाद अमीत और पिरिया एखिलाब गिरभतारी वारंट भी जारी हुई लेकिन आरोपीत फरार है और उसका कहीं अतापता नहीं चल पा रहा है इस बाद सीबियाई की टीम ने उनकी फाइल को फिर से खंगालना सुरू किया और भागलपूर सब और ब्लॉक अंतरगत फटेपुर इस्तित अंग बिहार अपार्टमेंट कलावे कई जगों पर इस्तिहार चिपकाया गया भागलपूर में नौनी हालों के भविष्य के साथ खिलवार किया जा रहा है रसल जिले के नौगच्यान मंडल चित्र के कहारपूर में 2020 तक मदविद्याले था 2020 में कोसी नदी में आई उफान ने मदविद्याले को अपने आगोस में समा लिया था जिसके बाद कहारपूर के बच्चों के लिए स्कूल की बेवस्ता नहीं हुई मजबूरन दर्जनों बच्चे छोटी सी जोपड़ी में पढ़ने को मजबूर है जब हमारे समवादता कहारपूर पहुँचे तो देखा एक से कच्छा चार तक के बच्चे एक ही जोपड़ी में जमीन पर बैठ कर पढ़ाई कर रहे हैं और उन सभी बच्चों पर बस एक ही सिछ चकते हैं अब ऐसे में आप अंदाज लगा सकते हैं कि हमारे नोनिहाल अपने भविसे को किस परकार सवार सकेंगे अब कर चुकी नहीं या नहीं बनाया है किसी तरह से जोपड़ी में हम पर आ रहे तो तह यहां पर अभी तो यहीं भर जाता है कि अब कटनी बने का समय भाग जाता है भी झाली आब पर आता है लेक्ट लोग पर पाता है जगदीसपूर परखंट के सनहौली पंचायत में जलनल परधान मंत्री आवास, मन्रेगा, पियर्चीटी विभाग, स्वास विभाग, सिच्छा विभाग, सही तमाम परकार की योजनाओं की जाच, हीतु, आउचक निर्चन के लिए जिलादीकारी भागलपूर, सुब्रत क जिससे अस्थानिय पतादीकारियों में हलकंप मचा रहा, सनहौली पंचायत में अपने निर्चन के दुरान उनने कई परकार की खामिया पाई, नलजर योजनाओं हुई खामी करन जेईक उन्होंने ततकाल परभाव से निलंबित करने का आदेश दिया है, वही कारपालक अभियंतायों सहायक अभियंता के बृद्ध कार में लापरवाई के बृद्ध अस्पश्टी करन मांगा है, अस्थानिय अजन परतनीधी से कहा कि पंदर में वित की सेस बची रासी से पंचायत में आवस्था काम करा लिये जाए, वहीं स्वास्त उपकेंद्र के मद्दे खुस नजराई, लोगों को लग रहा है कि सरकार की ओजना जिलाधिकारी के और चक निर्चन के बाद जमीन पर उत्रेगी जिसका लाप सनहली पंचायत की जनता को मिलेगा किया गया था, लेकिन स्कीन्स के स्थती बहुत खराब है, जो जेई हैं, उनके द्वारा लापरभाई बरती गई है, ग्रामीन बता रहे हैं कि सिकायत करने के बाद भी सुधार नहीं हुआ है, तो इसमें जेई को चैनमुक्त करने के लिए, संभीदा पर वो है, वो प्रस् गर्वी में भी इस तरह की लापरभाई नेंजल स्कीम में यो पीएजडी विभाग के अभियनताओं द्वारा बढ़ती गई है, तो उनसे असपस्टिकरन होगा, और जो जेई हैं, जुनियर इंजिनियर है, उनको संभीदा मुक्त करने के लिए प्रस्ताओ हम लोग विभ लेकिन जगदीशपूर परखंड के इमामपूर पंचायत में दसकों से रह रहे महादली टोले के असी घरों की बस्ती को उजाल कर सरकार अपना जमीन अतिकरन मुक्त करा रही है, प्राप्त जानकारी के अनुसार जगदीशपूर परखंड के इमामपूर पंचायत के जल नल है, बिजली है, विद्याल है, हर एक सुविधा समारिक संधर में इस सही तरीके से मिलती आ रही है। गुरुबार को अंचला धिकारी जगदीशपूर के कारियाले में अंचला धिकारी से मिलने पहुँचे और उन्हें अपनी समस्या को बताया। उन लोगों ने यहां तक कह दिया कि हम लोग का इस जमीन का रसीद भी कट रहा है, इसके बाबजूद जगा खाली करने का नोटिस थमा दिया गया है। सरकार को हम लोगों को दिबिस्थापिती करना है, तो पहले कहीं हम लोगों को बसा धे, फिर वर जमीन अतिक्रमन मुक्त करें। अनिता हम लोग हज्जारों की संख्या में बिना किसी कारन के बेघर हो जाएंगे, हम लोगों की समस्या पर सहनुभूती पुर्वग बिचार किया जाएं। जादा परदा उसकी जगह पर बुजर गए, इंद्रावास मिला, सभी को बिर्धा पेंसर मिलता है, महादलित इस्कूल है, महादलित चौपाल है, सब का बच्चावाँ पड़ता है, रासन कार है सबको, और अचानक नोटिस सला जाता है का आप लोग तीस तारिक तक में घ नोटिस में बोला गया है कि आप लोग को 26 सारिक से लेकर 30 सारिक तक में, क्यों घर खाली करें आप लोग सरकारी जमिन पर रहा रहा है, यह अतिकर्मन किया हुआ है, जब कि अतिकर्मन तो क्या हो नहीं सब सरकारी को बसाया गया है, और जहां जरूरत है, वहाँ देखने न करक लिए है, यह यह और आजने तो पों ए सब देखने, यह पों हसु देखनादना को गया है, यह तो नहीं है कि अब बहुत जहा है, चका इां हां कि आज़ा सर्फार है सब्दी। किस जगह किस जगा लुदर बता पारां है। आप लोग का कहीं घर ने है और दोर आपको जबी कि इस अधिता दिन से जबाए जबाएं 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 किदिकेट जह ने गार नाइजे दुआर मैं जबाल वचा लेका पाने कादर दिन जबाएं सुल्तानगन स्थानाचत के तिलगपूर पंचायत के कूल गाम गाउं के मुखिया घर के समीब बाइक सवार तीन यूबकों दुरा हतियार दिखा कर एक यूबती को डराते धमकाते देख ग्रामिनों ने तीन यूबकों को ख़दिड़ा जिसमें एक यूबक मौके से फ्रार हो गया पकड़े गया अपराधियों की पहचान दिलगौरी निवासी मुहमद लदाम और मुहमद सैफ के रूप में हुई है ग्रामिनों दरा अपराधियों को पकड़ जाने की सूचना मिलते ही सुल्तानगा स्थाना पुलीस मौके पर पहुची और दोनों अपराधियों को अपने कबजे में ले लिया वहीं मुखिया अमीत कुमार ने बताया कि हमारे घर के समीब तीन बाइक सवार यूवक हतियार लहरा रहे थे यूवा समासवी बिजय कुमार यादब भागलपूर के एक कई वार्डों में लगातार जल संकट को खत्म करने के लिए बुरिंग का निर्मान करवा रहे हैं उसी करम में भागलपूर के वाड नमबर 43 में पेजल की समस्या से निदान को लेकर युवा समाज से भी बिजय कुमार यादब के दुरा एक बोरिंग काउद घाटन किया गया जिससे महल लिवासियों को पानी की समस्या से निजात मिलेगी इस दुरान अस्थान ये लोगों पानी समस्या से भी बिजय यादब की जम कर सरहना की मौके पर काफी संख्या में महला पुरूस मौजूद थे अब यहां पर जो प्याव पले से था वह फेल हूचुका है और वो किसी परिस्थी में ठीक नहीं होने वाला है और लोग यहां पर पानी के लिए बहुत ज्यादा प्रिसानी में था लोग एक टेंकर पानी आता यहां पर नगर्निगां की तरफ से आता है लेकिन वो करीप करीप यहां पर दो डाइस हो गर है उसके लिए यह मतलब एवलेबल नहीं हो पा रहा था कुछ से जबी लोगों को पानी पी सके तो पागलपूर के बिक्रम सिला कलोनी रामसर इस्थित परस्थ जंगली काली अस्थान परिसर में जंगली स्वर महदेव मंदीर के प्राण परतिश्ठा के ठीक पहले भोलेनात मैया पारवती भगवान गनिश, कार्तिके जी और नंधि जी महराज को नगर्भामन कराया गया द्वान पंडितों के द्वरा सभी देपताओं का प्रान परतिष्ठा कराया गया। मंदिर परिसर में परमहन स्वामी आगमान नंजी महराच का प्रबचन और संध्या का भी आयोजन किया गया। अधिकारियों के साथ तिलकपूर पंचायत में चल रहे विभिन योजनाओं के निलचनकर ने पहुँचे। इस दुरान परखंड विकास प्लादीकारी ने जनवीतन परनाली की दुकान, हॉस्पीटल, मुख्यमंत्री साथ निश्चे योजना से चल रहे विभिन विकास योजनाओं, मन्रेगा और आवास योजनाओं के तहट चल रहे कारियों का जा जा लिया। सभी कारे संतोजनक पाये जाने पर मुख्यामीत कुमार ने नए कारे के लिए पंचाय सरकार भवन, आंगनबारी भवन और नए लोगों के लिए रासन कार्ड बनाये जाने की मांगी। परखंड विकास प्लादीकारी मनोच कुमार मुर्मु ने मूलभूत अवसकताओं को जल्द से जल्द पूरा कराये जाने का भी भरोसा दिया। सभी कारे जल्द पूर्ण होने की बात कही गई। इस दोरान उपमुख्या सत्यम कुमार सिंग, कारे पालक सहयक निकेट कुमार, तक्निकी सहयक सारिक समीम, पंचाय सचीफ फईज हरीजन सहीद बड़ी संख्या म ग्रामीन मौजूद थे।